हलो दोस्तो आज आपको हम हाइश्कूल बोर्ड परिच्छा 2024 के बारे बताने वाले हैं जो हाइश्कूल के विद्यार्थी हैं उनको पहली बार पेपर देना है तो उनके सामने समस्या होगी कि प्रस्मेपत्र कैसे आएगा और अगर प्रस्मेपत्र उनका समझ में नहीं आया तो परिच्छा में अच्छे अंक नहीं लापाएंगे इसलिए सबसे पहले खास बात यह है कि आपको प्रस्मेपत्र समझना है प्रतेक विशे का प्रस्मेपत्र ठीक चाहे हिंदी हो चाहे विज्ञान हो अंग्रेजी हो सामाजी विज्ञान हो कला हो अंग्रेजी हो कोई ह जब तक उसका आप प्रस्ण पत्र समझेंगे नहीं तब तक आपको समझ में आने वाला नहीं है एक हमारे पास पुराना माडल पेपर है बोड पेपर हिंदी का है उसको आज आपनों के सामने हम ला रहे हैं और देखिए वो हिंदी का पेपर ऐसे है ठीक है अब इसमें आप देखेंगे कि यह प्रस्ण पत्र आपका दो खंडों में विभाजित है कितने खंडों में विभाजित है दो खंडों में विभाजित है पहला खंड आपका विकल्प वाला रहेगा 20 प्रस्ण रहेंगे उसमे पर भरना है और OMR seat जो है इस तरह से आता है इस तरह से आपको अपना Ankarmank लिखा रहेगा उसको आपको काला करना है और जितने भी प्रस्ण आपके वीश प्रस्ण है उन्ही वीश प्रस्णों का उत्तर आपको यहाँ पर अंकतालिका दिया गया है उसमें आपको भरना है और उसको भरने के लिए आपको केवल काले प्यान या नीले प्यान डार्ट प्यान का ही उप्योग करना है और किसी कलम का प्रयोग नहीं करना है इसकेज, पेलसिंग, जेलपियंग, इन सारे चीजों का प्रयोग आपको नहीं करना है ठीक, अब जैसे जो 20 प्रस्न आएंगे, उनमें चार विकल्प रहेंगे और चारों विकल्प में जो विकल्प आपका सही रहेगा A, V, C, D अब जिस प्रस्न का जो विकल्प सही है, उसे प्रस्न के उसे विकल्प को आप भर भीजिएगा जैसे मालीजिए, आपका पहला प्रस्न का पहला C सही है तो आप C इसको काला कर देंगे क्या कर देंगे? C काला कर देंगे एक चीज ध्यान्द है आप जो भी विकल्प काला कर रहे हैं कि और गोले के अंदर होना चाहिए गोले के बाहर नहीं अगर जो गोले के बाहर जा रहा है तो आपका उस ही नहीं माना जाएगा और उसके बाद आपको नंबर उस पर नहीं मिलेगा एक चीज और ध्यान देखिएगा, अंकरमांक जो आपको भरना है, अंकरमांक आपका 10 अंका होगा, 9 अंका होगा, 12 अंका होगा, उतने अंक आप लिखा रहेगा, उसके नीचे वही अंक आप काला करेंगे, गोले के अंदर, और उसके बाद आपको हस्ताक्षर करना होगा, व प्रतेक कमरे में कच्छ निरच्चक रहते हैं, वो कच्छ निरच्चक आपको मार्ग दर्सन जरूर देंगे, ठीक, इस प्रकार से आपका ये विकल्प वाला हो जाएगा, 20 प्रसन ही रहेंगे, और 20 प्रसन है आपके ही महत्पुन नंबर उठाने वाले हैं, क्योंकि ये कंप सावधानी से, बहुत बारीकी से आप काम करियेगा, ठीक है, चलते हैं अब हम वाखंड में, वाखंड में देखिए आपका क्या आएगा, जब आप कापी में लिखना होगा, ठीक है, तो देख लिए, आपकी कापी पुछ इस तरह से आएगी, किस तरह से आएगी, और ऐसे इसमें पन्ने रहेंगे पन्नों को सलकार करके आपको बढ़ियां से लिखना है ठीक जितने भी बढ़ियां से आप सलकारेंगे उतने भी बढ़ियां से आपको सुन्दर दिखेगा इसलिए जो दिखता है वही दिखता है ऐसे पन्ने रहेंगे पन्नों को आप सलकार करके तब उसमें आप लिखेंगे, ठीक, मैं यहाँ पर कापी आपको दिखा दिया हो, लेकिन आपको इस वोड पर हम आपको लिखने का तरीका बताएंगे, कैसे लिखना है, दिखिए जो आपका खंड वा है, ठीक है, वहाँ पर पहले आप कापी में दा लिजेगा, खंड वा, ठीक, खंड वा हो गया, खंड वा में फिन आपको जो प्रस्न करना है, ठीक है, उसी प्रस्न उत्तर लिखिएगा, अब लिखने के लिए आपको देखिए, प्रस्नों उत्तर, क्या लिखना है, प्रस्नों उत्तर, एक की ध्यान दखिएगा, आपके जो 20 प्रस्न है, उन्हें 20 प् अर्काल इकीस्Warhmish nat著 कितना व्हसाव चायईगा कुरी सबीक गायं की चलिए अब इकीस्मे के yuku है भार है जाये जैसा भी होगा कुसी परकाश से वहां नम्ब टीजीएंगा चलिए तो और यहां पर देखिए आपको दिखाए पर नहीं है चाहिति प्रस्नों के उस्तरों के उस्तरों के अभी हां पेपर में दिया गया है प्रो Sole हुए ठीक है अब इसमें देखे जो प्रस्ता बनाया गया पहला प्रस्ता बतार गया है कि एक नमबर पर प्रस्तुत् आवत्रण के संदर्lic यह लिखना है संदर्व लिखना है तो संदर्व लिखने क्लिए आप क्या करेंगे ऐसे हैं डाल दी जिए ठीक और संदर्भ में आप कैसे लिखेंगे संदर्भ उसको में तरीका आपको बता ले रहा हूँ यही तरीका आपने आईएगा इस तरीके से आपको अच्छा नंबर मिलेंगे ऐसे लिखिएगा प्रस्तुत गद्यांस हमारी पाठ्य पुस्टक हिंदी के गद्य खंड अब यहां पर आप गद्य खंड को भी इनिवर्टर कामा में कर देंगे हिंदी को भी इनिवर्टर कामा में कर देंगे ठीके गद्य खंड के मित्रता नामक पार्षे किस नामक पाठ से मित्रता नामक पाठ से लिया गया है लिया गया है ठीक है इसके लेखक कौन है आचारी रामचंदर शुक्र जी है अचारी रामचंदर शुक्ल जी है फिर इस बटन कर दिएगा आचारी रामचंदर शुक्ल को अब यहां पर देखिए आप एक चीछ ध्यान दीजेगा कि हमने जो भी पहले प्रस्म का जो पहला रोमन अंक में था उसका मैंने यह उत्तर लिखा है ठीक है यानि कि इसका लिखा है अब इसमें देखिए यह इतना आप लिख देंगे तो यह दो नंबर का है दो नंबर आप कि अपनाएंगे सब और उसके बाद फिर आपको दूसरा परसेशी में है रे खांकित अंस की व्याक्षा कीजिए तो आपने पहला नंबर यहां डाल करके संतर लिखा था अब दूसरा नंबर डाल करके यहां चा लिखेंगे व्याक्षा लिखेंगे व्याक्षा हेडिंग अंतरगत आप लिखना शुरू कर दीजिए और जैसे जैसे जो पूछा गया है उसका आथ लिख दीजिए यह से मित्ता समान सभावालों की ही नहीं होती है मित्ता किसी से भी हो सकती है और मित्ता निभाने के लिए एक दूसरे को समझने की आशक्ता होती है उसके आधार प पर लिख दीजेगा में तीसरा पर है राम और लछमर के संधल में बहुत अंतर थह राम धीर सुभाव के थे और लचमर कुर्द सुभाव के थे यही दोनों में था अंतर था इसी प्रकार से आप 21 प्रसंट कर लेंगे ठीक है और उसके बाद फिर आपको जैसे गद्यांज का आया वो उसे अगला प्रसंट हो जाएगा बाइसलों हो जाएगा वो पद्यांज का हो जाएगा पद्याश में भी संदर्व व्याक्चा और काद संदर के बारे में पूछता है उसको आप लिख देंगे उसको लिखने के बाद फिर आपको संस्कृत वाला आएगा ठीक तो संस्कृत में देखिए यह होता क्या है कि पैरा ग्राफ दिया रहेगा उस पैरा ग्राफ को आपका लिखना है सासंदर्व व्याक्चा देखिए यहाँ पर 23 प्रस्न है ठीक है और 23 प्रस्न में लिखा गया है कि सासंदर्व व्याक्चा कीजिए संदर्व सहिद व्याक्चा कीजिए ठीक है तो अब वो दो दिया है दो में से किवल आपको एक ही करना है ठीक है एक चीत ध्या पर अपको नहीं आता है उनको मैं बहुत आसान तरीका बता दे रहा हूं असमके से आप काम कर लीजीगा संस्क्रिप में जो हलंत बिसर लगा है उसको हटा तीज़ेगा अर्थ आपको नहीं मालूम है तो ऐसे हटा करिके लिख़ी आपका सही हो जाएगा ठीक है क्योंकि आपको पठी लच पॉर्णी में पाठ पुस्तक से हो, लेकिन पेपर में ना आया हो, वो एक इसलोप याद कर लीजिए, दो इसलोप आपका काम हो जाएगा, उसी प्रकार से जीवन परचे आएगा, जीवन परचे भी आप हेडिंग डाल करके अच्छा सा लिखेंगे, तो आपको अच्छा नमबर मिलेगा, ओकी.